नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
रांची लौटे कांग्रेस के चारों मंत्री कैबिनेट में हिस्सा लेंगे। Jharkhand कांग्रेस के चारों मंत्री आलमगीर आलम, डॉक्टर रामेश्वर उरांव, स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता और कृषि मंत्री बादल पत्रलेख बुधवार को रात रांची लौट आए। चारों मंत्री को रायपुर एयरपोर्ट से मंत्री सत्यानंद भोक्ता वापस लेकर लौटे। रांची एयरपोर्ट पहुँचे मंत्री आलमगीर आलम ने फिर से उसी बात को दोहराया है जो उन्होंने रायपुर एयरपोर्ट में कहा था। आलमगीर ने कहा है, हमारी सरकार लगातार काम कर रही है, काम नहीं रुका है। हम लोग गुरुवार को होने वाली कैबिनेट की बैठक में भाग लेने के लिए रांची आए हैं। जहां तक वापस लौटने की बात है तो आना जाना तो लगा रहेगा। मीडिया कर्मियों ने जब आलमगीर आलम से विधायकों की खरीद फरोख्त को लेकर सवाल पूछा तो उन्होंने कहा है कि ऑपरेशन लोटस से आज सभी कोई वाकिफ है। सभी जानते हैं कि भाजपा सांसद के एक ट्वीट ने प्रदेश में हलचल मचा दी है कि मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की सदस्यता को लेकर केंद्रीय निर्वाचन आयोग ने रिपोर्ट Jharkhand राजभवन भेज दिया है। हालांकि अभी तक यह रिपोर्ट सार्वजनिक नहीं की गई। हम अपनी सरकार को सुरक्षित रखना चाहते हैं। मौसम विज्ञान केंद्र के वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया कि Jharkhand के कई हिस्सों में लगातार मौसम में बदलाव देखने को मिल रहा है। एक तरफ सुबह में जहां भारी धूप देखने को मिल रही है, वहीं शाम होते होते मौसम सुहाना हो जाता है। उन्होंने बताया है कि बंगाल की खाड़ी में फिर निम्न दबाव का लो प्रेशर एरिया बन रहा है। इसकी वजह से 31 अगस्त से लेकर 3 सितंबर तक राज्य भर में काफ़ी बारिश देखने को मिल सकती है। मौसम विभाग के पूर्वानुमान ने रांची, रामगढ़, बोकारो, पश्चिमी सिंहभूम, साहेबगंज, जामताड़ा, पाकुड़, सिमडेगा, देवघर, dumka, गोड्डा, गिरिडीह, गुमला, Kodarma, चतरा, धनबाद, गढ़वा, लातेहार, पलामू, लोहरदगा, हजारीबाग, खूंटी और सरायकेला में मेघ गर्जन हो सकता है। जेएसएससी नियमावली 2021 याचिका पर 5 सितंबर को सुनवाई। Jharkhand हाईकोर्ट ने Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग स्नातक स्तरीय परीक्षा संचालन संशोधन नियमावली 2021 को चुनौती देने वाली याचिका पर बुधवार को सुनवाई की। Chief justice doctor Ravi Ranjan व जस्टिस सुदीप नारायण प्रसाद की खंडपीठ में लगभग ढाई घंटे तक चली सुनवाई के दौरान प्रार्थी की ओर से बहस पूरी कर ली गई है। प्रार्थी ने नियमावली को असंवैधानिक बताते हुए निरस्त करने का आग्रह किया। इस मामले की अगली सुनवाई के लिए खंडपीठ ने 5 सितंबर की तिथि निर्धारित की है। बता दें, प्रार्थियों की बहस पूरी होने के बाद राज्य सरकार की ओर से सुप्रीम कोर्ट के वरीय अधिवक्ता सुनील कुमार व अधिवक्ता पीयूष चित्रेश ने बहस शुरू की, जो अधूरी रही।
dumka हत्याकांड, लव जिहाद का मामला, कपिल मिश्रा। भारतीय जनता पार्टी के फायर ब्रांड नेता कपिल मिश्रा ने dumka में अंकिता हत्याकांड पर बड़ा बयान दिया है। कपिल मिश्रा ने बुधवार को dumka में कहा है कि उन्हें लगता है कि dumka का मामला लव जिहाद का मामला है। उन्होंने कहा है कि अंकिता को जिंदा जलाने वाले शाहरुख और उसके भाई के बांग्लादेशी आतंकियों से कनेक्शन सामने आया है। इसके पीएफआई से भी संबंध है। उन्होंने हेमंत सोरेन सरकार पर मुस्लिम तुष्टिकरण की राजनीति करने का आरोप लगाया। उन्होंने कहा है कि एक बेटी को जिंदा जला दिया गया, अब तक सरकार के मुखिया पीड़ित परिवार से मिलने तक नहीं पहुंची। हेमंत के विधायकों को शराब परोस रही सरकार, रमन सिंह। Jharkhand के कांग्रेस और झामुमो विधायकों के रायपुर में जाकर डेरा जमाने पर छत्तीसगढ़ में भी राजनीतिक घमासान मचा है। छत्तीसगढ़ के पूर्व मुख्यमंत्री रमन सिंह इसे अपने राज्य के लिए दुर्भाग्यजनक मानते हुए कहा है कि बाहर के विधायकों को बुलाकर उन्हें सरकारी खर्च पर शराब पिलाई जा रही है। बता दें, छत्तीसगढ़ के पाँच लाख कर्मचारी महंगाई भत्ता के लिए आंदोलन कर रहे हैं, लेकिन राज्य सरकार उस पर ध्यान नहीं दे रही, जबकि Jharkhand के विधायकों के लिए दारू मुर्गा का इंतजाम करने में सरकार व्यस्त है। उन्होंने कहा है कि कांग्रेस नेतृत्व को अपने विधायकों पर इतना अविश्वास क्यों है कि उन्हें दूसरे राज्य में भेजना पड़ रहा है। मुसहरों पर हमला जिहादी कार्रवाई, रामचंद्र चंद्रवंशी। पलामू के मुरुमातू में महादलितों पर जुल्म को विश्रामपुर के विधायक पूर्व मंत्री रामचंद्र चंद्रवंशी ने जिहादी कार्रवाई करार दिया है। उन्होंने बुधवार को पांडु थाना के पुराने भवन में पीड़ित मुसहर परिवार के लोगों से मुलाकात की और मदद की। बता दें, चौवन मुसहर परिवार के लोगों के बीच वस्त्र व प्रति परिवार पचास किलो अनाज भी उपलब्ध कराया। साथ ही जल्द से जल्द पीड़ितों के नाम जमीन बंदोबस्त कर अंबेडकर आवास निर्माण कराने के लिए उपायुक्त से बात की है। विधायक चंद्रवंशी ने कहा है कि महादलित परिवार के लोग कच्चे घर बनाकर रह रहे थे, इनके साथ जिहादी लोगों ने अन्याय किया है। उन्होंने उपस्थित पदाधिकारियों से कहा है कि घटना में शामिल एक भी आरोपी बचना नहीं चाहिए। असाध्य रोग के इलाज के लिए 10 लाख देगी सरकार। मुख्यमंत्री गंभीर बीमारी उपचार योजना के तहत सीएम हेमंत सोरेन ने प्रभावित सुपात्र व्यक्ति की चिकित्सा हेतु विभागीय स्तर से चिकित्सा सहायता अनुदान की राशि पाँच लाख से बढ़ाकर दस लाख रुपए करने एवं पूर्व से स्वीकृत पाँच असाध्य रोगों की सूची में सत्रह अन्य असाध्य रोगों को सूचीबद्ध करने से संबंधित प्रस्ताव पर स्वीकृति दी है। मुख्यमंत्री ने असाध्य रोग के इलाज के लिए पूर्व में दी जा रही पाँच लाख की राशि को पर्याप्त नहीं मानते हुए राशि में बढ़ोतरी करने का निर्देश दिया था। इसके उपरांत राशि को बढ़ाकर दस लाख रुपए करने के प्रस्ताव पर मुख्यमंत्री ने स्वीकृति प्रदान कर दी है। अब सभी जरूरतमंदों को असाध्य रोग के इलाज में काफ़ी मदद मिलेगी।
अंकिता मौत की पोस्टमार्टम रिपोर्ट सामने आई। प्रेम प्रस्ताव ठुकराने पर dumka में पेट्रोल छिड़क कर जिंदा जला दी गई नाबालिग अंकिता सिंह की पोस्टमार्टम रिपोर्ट dumka पुलिस को मिल गई है। अंकिता के शव का पोस्टमार्टम रांची स्थित रिम्स के फोरेंसिक मेडिसिन एंड टॉक्सिकोलॉजी विभाग में हुआ था। रांची रिम्स के पोस्टमार्टम विभाग से अंकिता की पोस्टमार्टम रिपोर्ट dumka पुलिस को भेज दी गई है, जिसकी एक कॉपी रांची के उपायुक्त को भी मिली है। पोस्टमार्टम रिपोर्ट में यह स्पष्ट हो गया है कि अत्यधिक ज्वलनशील पदार्थ से अंकिता को जलाया गया था। जलने से शरीर के परत पर मवाद जमा हुआ और जिसके चलते अंकिता के शरीर के अंगों ने भी धीरे धीरे साथ छोड़ा, जिससे उसकी जान चली गई थी। Jharkhand की जूनियर बालिका कबड्डी टीम में 12 खिलाड़ियों का चयन। पटना में आयोजित होने वाले नेशनल जूनियर बालिका कबड्डी चैंपियनशिप के लिए Jharkhand की 12 खिलाड़ियों का चयन कर लिया गया है। 12 सदस्यीय कबड्डी टीम को केंद्रीय शिक्षा राज्य मंत्री अन्नपूर्णा देवी ने अपनी शुभकामनाओं के साथ पटना रवाना किया। बता दें, पटना में 1 सितंबर से अड़तालीसवीं राष्ट्रीय जूनियर बालिका कबड्डी प्रतियोगिता आयोजन की जा रही है। इस प्रतियोगिता में देश भर के सभी राज्यों से कबड्डी की टीम हिस्सा ले रही है। Jharkhand की कबड्डी टीम के चयन को लेकर पिछले 12 दिनों से कोडरमा के लाराबाद में कैंप का आयोजन किया जा रहा था। इस कैंप में अलग अलग जिलों से बेहतरीन 18 खिलाड़ी शामिल हुए थे। महिला छात्रावास में संदिग्ध के घुसने से रांची हाई कोर्ट चिंतित। रांची के नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी के महिला छात्रावास में एक सिरफिरे के घुसने के मामले को Jharkhand हाई कोर्ट ने गंभीरता से लिया है। हाई कोर्ट ने इस मामले में additional chief secretary, DGP, Ranchi के उपायुक्त, एसएसपी और नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी के वीसी को कोर्ट में तलब किया है। सभी अधिकारी कोर्ट में पेश भी हुए। कोर्ट के निर्देश के बाद यूनिवर्सिटी के महिला छात्रावास के आसपास एक से चार की कंपनी सुरक्षा के लिहाज से तैनात कर दी गई है। भाजपा का हेमंत सरकार के खिलाफ पाप का घड़ा फोड़ो कार्यक्रम। प्रदेश भाजपा ने बुधवार का पाप का घड़ा फोड़ कार्यक्रम चलाया। जिला स्कूल मैदान से कचहरी चौक स्थित कमिश्नरी ऑफिस तक में पार्टी नेताओं ने घड़े के साथ आक्रोश यात्रा भी निकाली गई। रांची में आयोजित इस कार्यक्रम में हेमंत सोरेन सरकार पर जमकर निशाना साधा गया। भाजपा रांची महानगर की ओर से आयोजित इस कार्यक्रम में प्रदेश अध्यक्ष और सांसद दीपक प्रकाश ने कहा है कि dumka और राज्य की बेटी अंकिता की हत्या राज्य सरकार पर कलंक है। अंकिता सहित Jharkhand की बेटियों के साथ लगातार दुष्कर्म की घटनाएँ सामने आ रही है, पर राज्य सरकार जनता को भगवान भरोसे छोड़कर मौज मस्ती करने रायपुर चली गई है।
परीक्षा में फेल होने पर छात्रों ने शिक्षकों को पेड़ में बांधकर पीटा। dumka जिले के पहाड़िया अनुसूचित जनजाति आवासीय विद्यालय गोपी कांदर में सोमवार को शिक्षक कुमार सुमन, लिपिक सुनेराम चौड़े और अचंतो मलिक को छात्रों ने आम के पेड़ में बांधकर उनकी पिटाई की। साथ ही इसका वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया। पीड़ित की शिकायत पर पुलिस ने आवासीय विद्यालय के प्रधानाध्यापक रामदेव केसरी व ग्यारह नामजद छात्रों को आरोपी बनाया है। सभी छात्र किशोर हैं। दरअसल कक्षा नौवीं के ग्यारह छात्रों ने सोमवार को प्रायोगिक परीक्षा में नंबर नहीं देने का आरोप लगाते हुए विद्यालय में ही शिक्षकों को बंधक बना लिया। शिक्षकों को पेड़ से बांधकर पीटा। गिरिडीह में स्वाइन फ्लू के दो मरीज मिले। गिरिडीह जिले के गांडे व जमुआ प्रखंड में स्वाइन फ्लू के दो मरीज मिलने के बाद स्वास्थ्य विभाग अलर्ट हो गया है। दोनों मरीज प्रवासी मजदूर हैं। रांची के रिम्स में वायरोलॉजी लैब से स्वाइन फ्लू की पुष्टि के बाद दोनों का इलाज चल रहा है। Civil surgeon doctor SP Mishra ने मंगलवार को बताया है कि जमुआ प्रखंड निवासी मरीज परिवार के छह सदस्यों का सैंपल 29 अगस्त को लिया गया। सैंपलों को जांच के लिए रिम्स वायरोलॉजी लैब भेजा गया है। रांची में मौसम खराब से आकाश में चक्कर काटता रहा विमान। रांची में मौसम की खराबी के कारण एक विमान को हवा में ही कई चक्कर काटने पड़े। इस दौरान फ्यूल खत्म होने लगा तो वाराणसी में एटीसी से उतरने की इजाज़त मांगी गई। वाराणसी के बाबतपुर एयरपोर्ट पर एक घंटे तक विमान खड़ा रहा और मौसम ठीक होने पर दोबारा रांची के लिए उड़ान भरी। इस दौरान वाराणसी में भी यात्री विमान में ही बैठे रहे, किसी को विमान से उतरने की इजाज़त नहीं मिली। कई स्कूलों में छात्र छात्राओं का आठवीं का रिजल्ट रुका। कई सरकारी मध्य विद्यालयों की लापरवाही का खामियाना आठवीं कक्षा के छात्र छात्राएं भुगत रहे हैं। बता दें, जिले के कई स्कूलों ने आठवीं कक्षा की वार्षिक परीक्षा में छात्रों का इंटरनल मार्क्स को जैक की वेबसाइट में ऑनलाइन अपलोड नहीं किया। इस कारण जैक की ओर से ऐसे छात्रों का रिजल्ट जारी नहीं किया गया। अब छात्र छात्राएं व अभिभावक स्कूल का चक्कर लगा रहे हैं तो यह खुलासा हुआ है कि कई स्कूलों के हेडमास्टर ने आंतरिक मूल्यांकन का मार्क्स नहीं दिया। इस कारण ऐसे स्कूलों का रिजल्ट प्रभावित हुआ है। चतरा की एसिड अटैक पीड़िता को लाया गया दिल्ली। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के आदेश के बाद एसिड अटैक में घायल चतरा निवासी बच्ची को एयर एम्बुलेंस के माध्यम से बेहतर इलाज के लिए दिल्ली शिफ्ट किया गया। इससे पहले मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के आदेश के बाद एसिड अटैक में घायल चतरा निवासी बच्ची के परिजनों को एक लाख रुपए की सहायता राशि भी सौंपी गई। चतरा उपायुक्त अबू इमरान के निर्देश पर उक्त राशि से संबंधित चेक इलाजरत बच्ची के परिजनों को सौंप दिया गया है। बता दें कि नाबालिग लड़की पर घर में सोते वक्त एसिड फेंका गया था।
Jharkhand के विधायकों के ठहरने पर एक दिन में खर्च हो रहे 35 लाख रुपए। Jharkhand के विधायकों के रायपुर के मेफेयर रिजॉर्ट में रुकने और खाने पीने पर एक दिन में करीब 35 लाख रुपए खर्च हो रहा है। रिजॉर्ट में एक रूम का किराया पच्चीस हज़ार से लेकर सवा लाख रुपए तक है। Jharkhand के विधायकों के लिए रिजॉर्ट में 50 रूम बुक कराया गया है। बता दें, रिजॉर्ट प्रबंधन की माने तो कांग्रेस की बैठक में शामिल होने वाले अतिथियों के लिए रूम बुक कराया गया है। इसका पूरा खर्च कांग्रेस वहन कर रही है। हालाँकि यह स्पष्ट नहीं हो पाया है कि यह खर्च छत्तीसगढ़ कांग्रेस कर रही है या कांग्रेस का केंद्रीय संगठन। विधायकों की आवभगत में मुख्यमंत्री भूपेश बघेल के करीबी माने जाने वाले वरिष्ठ कांग्रेस नेता रामगोपाल अग्रवाल और गिरीश देवांगन को लगाया गया है। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल खुद भी विधायकों के संपर्क में हैं। dumka में गैंग बनाकर कम उम्र की लड़कियों को किया जा रहा टारगेट। अंकिता के साथ शाहरुख की वायरल तस्वीर जांच के बाद ही इसकी सच्चाई सामने आ पाएगी। इसके पहले जो dumka से जानकारी मिल रही है वे चौंकाने वाले हैं। एक सुनियोजित रणनीति के तहत वहां कम उम्र की लड़कियों को फंसाने का काम बहुत पहले से चल रहा है। ये संगठन वहां काफ़ी सक्रिय बताए जाते हैं। शाहरुख के साथ हत्या में शामिल नईम उस इलाका का मास्टरमाइंड बताया जा रहा है। आसपास के लोगों ने बताया है कि वह ऐसे संगठनों के लिए कार्य करता है। dumka में कई ऐसे घटनाएं घट चुकी है जिसका संबंध लव जिहाद से रहा है। कुछ मामले पुलिस की चौखट तक पहुंचे भी है, जिसमें नईम जेल की हवा भी खा चुका है। दो घंटे की बारिश में पानी पानी हुआ रांची। राजधानी रांची में बुधवार दिन में दो घंटे हुई झमाझम बारिश ने रांची को पानी पानी कर दिया। बता दें, दिन के 11 बजे से 1 बजे तक हुई बारिश से शहर की गलियों और मोहल्लों में जल जमाव हो गया। नालियों का पानी सड़क पर आ गया। तेज बारिश के कारण संकीर्ण गलियों में पानी का बहाव तेज हो गया और कचरे का अंबार लग गया। इससे लोगों को काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ा। स्कूल से छुट्टी होने के बाद बच्चों को घर जाने में दिक्कतों का सामना करना पड़ा। जाम नालियों के कारण भी बारिश का पानी सड़क पर बहता रहा। इस दौरान वाहन चालकों को भारी परेशानी हुई। देश में सर्वाधिक सांप्रदायिक दंगा Jharkhand में। राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो ने वर्ष 2021 के अपराध का आंकड़ा जारी कर दिया है। जारी आंकड़े के अनुसार देश में कुल 378 सांप्रदायिक दंगे हुए, जिसमें सर्वाधिक 100 दंगे सिर्फ Jharkhand में हुए हैं। वहीं दूसरे स्थान पर महाराष्ट्र, जहां 77 सांप्रदायिक दंगे के मामले दर्ज हैं। तीसरे स्थान पर बिहार, जहां इक्यावन मामले, हरियाणा में 40, राजस्थान व मध्य प्रदेश में 22-22 मामले, वहीं असम में 17 मामले सांप्रदायिक दंगे से संबंधित दर्ज हुए। सामान्य दंगे की बात करें तो पूरे देश में इकतालीस हजार छियासठ दंगे हुए, जिसमें 1426 दंगे सिर्फ Jharkhand में दर्ज किए गए हैं। धन्यवाद।